नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Eservices में। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा योनो एसबीआई जो एप्लीकेशन है उसका फुल रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, उसके बारे में आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो देखिए, मैंने सबसे पहले एसबीआई एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। अगर आपने नहीं डाउनलोड किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। फिर आपको यहाँ पे ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा, ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा। देखिए थोड़ा लोडिंग ले रहा है। देखिए फिर यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया जा रहा है, एक है जो न्यू टू एसबीआई और एक है एग्जिस्टिंग कस्टमर है, एक I have a activation code. तो न्यू टू एसबीआई अगर आप पहली बार आए हैं एप्लीकेशन पे, आपका अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे आप आइए। और यहाँ पे एग्जिस्टिंग कस्टमर है वो है जिनका अकाउंट है पहले से, नेट बैंकिंग कराना चाहते हैं उनके लिए है। और यहाँ पे देखिए I have activation code उनके लिए है जो एक अकाउंट ओपन करवाते समय हमें कुरियर से आता है, वो यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हैं। तो हम हमारे पास अकाउंट है, एग्जिस्टिंग कस्टमर है, तो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे भी तीन ऑप्शन दिया हुआ है। तो देखिए पहला login using internet banking ID, अगर हम नेट बैंकिंग हम चलाते हैं तो उससे भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। फिर register with my ATM card यहाँ से कर सकते हैं। अरे फिर आएगा रजिस्टर अकाउंट डिटेल। तीन ऑप्शन है, तीनों ऑप्शन में से आपको एक जिससे भी करना है कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे register with my ATM card पे क्लिक करके आगे का प्रोसेस कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना रहेगा हमें, तो चलिए अकाउंट नंबर डाल के आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। देखिए अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ हमें एंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका पैन कार्ड पे जो अकाउंट में दिया गया है खुलाते समय, वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद हमें क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, फिर हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उसको एंटर करना रहेगा। तो चलिए वो एंटर कर लेते हैं ओटीपी। तो देखिए यहाँ पे हमने ओटीपी एंटर कर दिया। ओटीपी एंटर करने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। देखिए थोड़ा लोडिंग होगा। देखिए हमारा नाम आ गया है और सीआईएफ नंबर आ गया है। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे चॉइस कर लेना है किस लिए हम ट्रांजैक्शन राइट देना है। यहाँ पे जो भी आपको रखना है, देखिए बस आपको देखना है उसके लिए लिमिटेड ट्रांजैक्शन जो भी आप रख उसके लिए आप फुल करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे फुल पे क्लिक करके आगे का प्रोसेस कर लेता हूँ। फिर इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे हमें एटीएम कार्ड डिटेल एंटर करना है, जिसमें दिया गया लास्ट के सिक्स डिजिट नंबर हमें यहाँ पे एंटर करना है। जो एटीएम कार्ड का नंबर है वो एंटर करना है। एंटर करके आगे का प्रोसेस करते हैं। तो चलिए एंटर कर लेते हैं। देखिए हमने एंटर कर लिया है। एंटर करने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है।
देखिए फिर एटीएम पिन एंटर करना है, जो हम एटीएम नंबर डालें उसका पिन एंटर करना है हमें। तो यहाँ पे हमने एटीएम पिन एंटर कर लिया है। एटीएम पिन एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। थोड़ा लोडिंग हो रहा है। देखिए फिर हमारा यूज़र नेम सेट करना है हमें। यहाँ पे दिया हुआ है कैसे सेट करना है मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए यूज़र नेम सेट कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस करते हैं। देखिए set internet banking details, user name, enter password, re enter name, re enter password यहाँ पे करना है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है मिनिमम थ्री कैरेक्टर का रहना चाहिए, जिसमें मैक्सिमम बीस रहना चाहिए। यहाँ पे देखिए सब कुछ यहाँ पे डिटेल दिया है, फिर भी मैं आपको बता दूंगा आगे। तो चलिए यहाँ पे फिलअप करके आगे का प्रोसेस करते हैं। देखिए यहाँ पे हमने यूज़र नेम डाल दिया है। पासवर्ड हमको कैसा रखना है, जैसे कुछ नाम लीजिए ले लीजिए आप, और उसके बाद स्पेशल वर्ड ले लीजिए, एट द रेट या कुछ भी आप ले लीजिए, फिर नंबर ले लीजिए, फिर एक डॉट ले लीजिए। ऐसे ही आप पासवर्ड एंटर करिए, फिर री एंटर करिए। मैक्सिमम मिनिमम थ्री तीन अक्षर का रहना चाहिए, मैक्सिमम बीस अक्षर का रहना चाहिए। तो इसको एंटर करने के बाद कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। देखिए उसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा सक्सेसफुल हो गया है। सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे सेट एम पिन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो भी है यहाँ पे I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा प्रोसेस लेगा। प्रोसेस होने के बाद हमें एम पिन सेट करना है। इस पर एम पिन वो जो हमें लॉगिन करते समय काम देगा, बार बार हमको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे लोडिंग ले रहा है थोड़ा। देखिए एम पिन सेट करने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे हम एम पिन सेट कर लेते हैं। सिक्स डिजिट का एम पिन है तो यहाँ पे सेट कर लेते हैं सिक्स डिजिट का एम पिन। देखिए हमने एम पिन सेट कर लिया है। सेट करने के बाद क्या करना है, हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए थोड़ा लोडिंग होगा, फिर इसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी को एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा। फिर एम पिन का क्या रहेगा, लॉगिन करने के लिए हमारा वो काम में आएगा। एक बात मैं आपको बता देता हूँ, जो भी एम पिन आप सेट करेंगे वहाँ पे मैक्सिमम थ्री लेटर्स में जो है सेम नहीं रहना चाहिए। अगर सेम रहेगा तो वो आपका आपको फिर से भरना पड़ेगा। इसे सेम ना डालें, सेम अगर डालेंगे तो आपको दोबारा से पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। तो देखिए हमने ओटीपी एंटर करने के यहाँ पे नेक्स्ट किया। नेक्स्ट करने के बाद देखिए congratulation you have successfully register, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। देखिए हमारा yono SBI register हो गया है। देखिए ओपन हो रहा है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, मैंने आपको सारा ही बता दिया। अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो वीडियो के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए यहाँ पे अब मैं ओपन करके आपको आगे का आगे का भी प्रोसेस बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है नाम जो है वो शो हो जा रहा है। यहाँ पे व्यू बैलेंस, लॉगिन और क्विक पे का भी ऑप्शन दे दिया है। तो चलिए हम लॉगिन करके आगे का देख लेते हैं कैसा इंटरफेस दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पे एम पिन एंटर करने का ऑप्शन दे रहा है। यहाँ पे यूजर आईडी से भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए आगे का लॉगिन करके देख लेते हैं क्या है।
देखिए एम पिन एंटर करने के बाद यहाँ पे लोडिंग ले रहा है। लोडिंग होने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो ये बहुत ही ईजी है, कोई इतना हार्ड नहीं है। तो देखिए हमारा सब कुछ ओपन हो गया। यहाँ पे देखिए सब देखने को मिल रहा है। अकाउंट का डिटेल यहाँ पे दे, यहाँ से देख सकते हैं। देखिए अकाउंट का डिटेल हम यहाँ से देख सकते हैं। योनो पे का यहाँ पे ऑप्शन दिया है, योनो कैश का ऑप्शन दिया है जो कि एटीएम से निकाल सकते हैं। मैं लोन का सब सबका ऑफर दिया है। यहाँ पे कार्ड का भी ऑप्शन दिया है। तो चलिए अकाउंट पे क्लिक करके थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है हमारा ब्रांच और स्टेटमेंट यहाँ से देख सकते हैं। तो बहुत ही इजी प्रोसेस था, मैंने आपको सारा बता दिया। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको दोबारा बोल रहा हूँ। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया अपडेट लेके, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।